श्री vrindavan dham में एक बार जो आ गया और यहाँ की रज में लोटा और यहाँ की किसी लता का आलिंगन किया और यहाँ विराजमान भगवत स्वरूपों को एक बार प्रणाम किया, तो वो कहीं भी रहता हो किसी देश में, वो निश्चित दुर्गति को प्राप्त नहीं होगा, भगवत प्राप्त होगा। इतना महात्म्य है। अगर किसी पुष्प के वृंदावन के और ठाकुर चरणों में चढ़ा हुआ आप सूंघ लिए तो नरक की यंत्रणा से बच गए इतने मात्र से। और कहीं रोज रज का तिलक लग रहा है और भगवान नाम मुख में है और धाम वासियों से अपनापन हो गया है और वृंदावन वृंदावन जिह्वा से निकल जाए, क्योंकि ये निकलना बिना किशोरी जी की कृपा के नहीं हो सकता। वृंदावन नाम पुकारना, वृंदावन के दर्शन करना, या दो चार दिन वास करना, या आजीवन वास करना, ये केवल लाडली जी की कृपा से होता है, राधा रानी की कृपा से होता है।